हेलो फ्रेंड्स आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल वैशालिस क्रोशिय में आज हम ये ब्यूटिफुल क्रोशिया की फ्लावर हेर क्लिप बनाना सिखेंगे बहुत सुन्दर ऐसी इसके लिए हमने कॉटन थ्रेड यूज किया है थ्री प्लाव कॉटन थ्रेड रेड कलर ग्रीन कलर एंड यलो कलर ये तीन कलर हम यूज करेंगे क्लिप बनाने के लिए 1.25 mm का हूप ये क्लिप से हैर क्लिप्स यूज करेंगे हम और ये बीड है हाप बीड ये भी यूज करेंगे फ्लावर के सेंटर में लगाने के लिए हम इसे यूज़ करेंगे और इसे चिपकाने के लिए हम फैब्रिक ग्लू यूज़ करेंगे सबसे फेले हम फ्लावर बनाएंगे यलो कुलर के ख्रेड से सेंटर बनाएंगे फ्लावर का मैजिक रिंग बनाएंगे इसे इस तरह हमने magic ring बना ली chain one करेंगे और आगे six single crochet करेंगे 1,2,3,4,5,6,6,single crochet हमने कर लिए दागे को कीच लेंगे इसे फर्स्ट चैन पर slip stitch करेंगे इस तरह हमने six single crochet का circle बना लिया next round ने chain two करेंगे next chain पर single crochet again chain two next chain पर single crochet chain two करेंगे और next chain पर single crochet करते जाएंगे next chain पर single crochet chain two next chain पर single crochet nakon फर्स्टेशा हमने करेंगे इसे हम six chain two spaces बना लियोगे one two, three, four, five chain टू और इस लास्ट चैन पर single crochet करेंगे नेक्स्ट चेन टू स्पेस में स्लिप स्टिच करेंगे और यह राउंड कम्प्लेट करेंगे एक चेन करेंगे धागा कट कर लेंगे इस तरह हमने शीक्स चेन टू स्पेसेस बना ली इस तरह इस धागे को सेंट्र वाले धागे को यहां पर एक नॉट कर लेंगे बैक साइड में यहां से निकाल लेंगे और एक नॉट कर लेंगे इस तरह हमने यह शीक्स चेन टू स्पेसेस बना लिये हैं अब इसमें हम वर्ट करेंगे इडा का हम वर्ट में आड करेंगे रेड कलर की थ्रेट से स्टार्ट करेंगे फ्लावर बनाएंगे इसी भी चेन टू स्पेस में से हम स्टार्ट करेंगे यह प्रेंट साइड है यहां से स्टार्ट करेंगे हम सबसे पहले स्लिपनोट करेंगे अब यहां पर चेन टू स्पेस में से हुक को इंसेट करेंगे और स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह हमने रेड कलर का धाका एड कर लिया अटेच कर लिया यहां पर चेन टू करेंगे चेन टू करेंगे और आगे हमें ट्रिपल क्रोशी करने है यह तरी यानूवर ट्वाइस तू ट्रिपल क्रोशी करेंगे त्री ट्रिपल क्रोशी इस तरह हमने त्री ट्रिपल क्रोशी बना लिए आगे चेन टू करेंगे पर उसी स्पेस में स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह हमने फ्लावर का एक पेटल बना लिया ऐसे सिक्स पेटल बनाएंगे जब से पहले चेन ट्री त्री ट्रिपल क्रोशी प्री अगें चेन ट्री ऐसे पेटल बनाना हैं नेच्ट चेन टू स्पेस में असलिप स्टिच करेंगे और वैसे न्यू पेटल स्टार्ट करेंगे, सेकंड पेटल, चेन त्री, त्री ट्रिपल कुश्य करेंगे, यहाँ पर अगें चेन त्री करेंगे, और उसी स्पेस में स्लिप स्टिच करेंगे, सेकंड पेटल भी हमने बना लिया, इस तरह, अब नेक्स्ट चेन त्रू स्पेस में स्लिप स्टिच करेंगे, और वही से थार्ड पेटल स्टार्ट करेंगे, इस तरह हम एक एक पेटल बना ती जाएंगे, चेन त्री, थ्री ट्रिपल क्रोशी, चेन त्री, ऐसा एक पेटल बनाएंगे, और थ्री ट्रिपल क्रोशी करेंगे, चेन त्री, सेम स्पेस में स्लिप स्टिच, नेक्स्ट चेन त्रू स्पेस में स्लिप स्टिच, वैसे पेटल स्टार्ट करेंगे, चेन 3 आगे 3 डिबल क्रोशे आगें चेन 3 ऐसे पेटल बना लेंगे 6 पेटल बनाएंगे इस तरह हमने 5 पेटल्स बना लिए नेक्स्ट चेन पर स्लिप स्टिच करेंगे चेन 3 त्री ट्रिपल क्रोशे यह लास्ट पेटल हमारे फ्लावर का सिक्स पेटल हैं त्री ट्रिपल क्रोशे करेंगे चेन 3 त्री ट्रिपल क्रोशे आगे चेन 3 उसी स्पेस में स्लिप स्टिच इस तरह हम नहीं सारे सिक्स पेटल्स बना लिए नेक्स्ट चेन टू स्पेस में स्लिप स्टिच करेंगे चेन करेंगे अधाका खीच लेंगे कट करेंगे इस तरह हमने प्लावर बना लिया इन धाको को बैक साइड बे निकाल लेंगे यहां से बूल कर लेंगे इस त्रेड को पीछे के आप त्रेड्स को कट कर लेंगे और ग्लू से चिप कर देंगे यहां पी त्रेड्स के इंड्स को इस तरह हमने यह त्रेड्स के इंड्स पैक कर दिए हमारा फ्लावर कंप्लीट हो गया अब इसके सेंटर में यह आप बीड लगाएंगे सेंटर में ग्लू लगाएंगे अब बीड लगाएंगे यहां पे नहीं हमारा फ्लावर रेडी है क्लीट पर लगाने के लिए हमने फ्लावर बना लिया अब इसे हम क्रोश्या की क्लीट पर लगाएंगे इस तरह क्लीट बनाएंगे यह क्लीट की प्रेंट साइड यहां से स्टार्ट करेंगे इसे हम इसे मूड लेंगे यांपे इसे हीच लेंगी ताकि हम आसानी से स्टिचेस कर सके ग्रीन ठ्रेड लेंगे हम इसके लिए सिंगल क्रोशेर से पीन को कवर करेंगे सबसे पहले स्लिप नॉट करेंगे ग्रीन कलर के ठ्रेड से और यहां से इस तरह हुप को इंसेट करेंगे लूप को खीच लेंगे लूप को फूल कर लेंगे यहां पर और सिंगल क्रोशे करेंगे सिंगल क्रोशे बान इस त्रेड को यहां से निकाल लेंगे आगे क्यों सिंगल पूशे और एक सिंगल करेंगे यापि कि Нियासि वूप को इन सेट करेंगी लुप कापून कर लेंगी और सिंगल क्रेंगे इस तरह आंगी दू सिंगल कुश्य बना लिएंगे अब चैन थ्री करेंगे, चैन थ्री, अब याँ पे इस साइड हमें सिंगल क्रोशे करने हैं, 16 सिंगल क्रोशे करेंगे याँ पे, 1st, सिंगल क्रोशे, 1 2 3 4 16 सिंगल क्रोशे करेंगे याँ पे, 10 5 6 7 6 8 9 10 11 12 13 13 14 13 14 13 15 15 15 सिंगल क्रोशे हमने बना लिये, और एक, 16 16 सिंगल क्रोशे हमने बना लिये, 20 15 14 15 18 25 15 25 20 21 21 21 22 चैन्थरी का पिकॉट करेंगे यापी इन दोनों स्टिचेस के निचे से होप को इंसर्ट करेंगे लूप को पूल कर लेंगे और स्लिप स्टिच करेंगे यहां से स्लिप स्टिच यह हमने पिकॉट बना लिया चैन्थरी का अब आगे इस साइड के सिंगल करेंगे 14 सिंगल करेंगे हम 2 हमने पहले ही बना लिये हैं टोटल 16 सिंगल करेंगे हैं 14 सिंगल करेंगे यहां पर वन टू ट्री फोर 5 6 7 8 9 10 11 11 12 13 11 12 13 14 13 10 22 15 15 15 16 16 15 वोल्टिंग सिंगल क्रोशे बना लिए और यहां टेके टू 16 सिंगल क्रोशे बनाएंगे टोटल दोनों तरप से हमने 16 सिंगल क्रोशे बना लिए अब यहां से चैन 3 के निचे से हम लोग को इंसेट करेंगे और लोग को पूल करेंगे यहां से स्लिप स्टिच करेंगे अब यहां पर हम वर्क करेंगे चैन 3 पर चैन 2 करेंगे यहां चैन 3 स्पेस में और एक हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे तू हाफ डबल क्रोशे हमने बना लिए चैन 2 और एक हाफ डबल क्रोशे दबागे त्री क्रिपल क्रोशे बनाएंगे चैन 3 स्पेस में वन टू त्री क्रिपल क्रोशे बनाएंगे यहां पर त्री क्रिपल क्रोशे बनाएंगे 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 त्री क्रिपल क्रिप पूल कर लेंगे लूप को और तीनों लूप में से निकाल लेंगे फरस्ट हाप डबल क्रोशे और इक हाप डबल क्रोशे बनाएंगे यान वर लूप को खीच लेंगे यासे पूल कर लेंगे और इस लूप को तीनों लूप में से निकाल लेंगे हमारा हाप डबल क्रोशे बना लिया हमने इस तरह हमने यह पेटल जैसा बना लिया यहाँ इस तरह हमने यह पेटल जैसा बना लिया दोनों तरब से 16 सिंगल क्रोशे बना लिए अब यहाँ पर फर्स्ट चेन पर स्लिप स्टिच करेंगे फर्स्ट चेन पर स्लिप स्टिच कर लेंगे इस तरह यहाँ से हम चेन फरी करेंगे और यहाँ पर एक ब्यूटिफुल बॉर्डर बना लेंगे चेन फरी करेंगे एक चेन को वन चेन को स्कीप करेंगे नेक्स्ट चेन पर स्लिप स्टिच इस तरह हमने एक चोटा साथ हाप सर्कल जैसा बना लिया यहाँ बनाते जाएंगे चेन फरी अगें एक चेन को स्कीप करेंगे नेक्स्ट चेन पर स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह अगें चेन पर स्कीप वन चेन स्लिप स्टिच और नेक्स्ट चेन अगें चेन त्री एक चेन को स्कीप करेंगे नेक्स चेन पर स्लिप स्टिच करते जाएंगे ऐसे हम चेन त्री करेंगे एक चेन को स्कीप करेंगे और नेक्स्ट चेन पर स्लिप स्टिच करते जाएंगे इसे फ्रील जैसा बना लेंगे बॉर्डर बना लेंगे लिप को अगें चेन त्री चेन 3 इस चेन 3 के बाद इस लूप को थोड़ा कीच लेंगे ताकि हमें स्लिप स्टिच करने में आसा नहीं हो इस तरह अगें चेन 3 एक चेन को स्कीप करेंगे नेक्स चेन पर स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह हमने यह फ्रील बना ली अब इस पिकॉट में चेन 3 पिकॉट में हम स्टिच सिंगल क्रोशे करेंगे यहां से लुप को पूल कर लेंगे और सिंगल क्रोशे करेंगे 6 सिंगल क्रोशे करेंगे यहां पर चेन 3 स्पेस में 1,2,3,4,5 फाइव, लास्ट वाला, शीक्स, शीक्स सिंगल क्रोशे हमने यहां पे बना लिये हैं, कॉलर बना लिये हमने यहां पे, शीक्स सिंगल क्रोशे के बाद हम यहां पे भी ऐसे फ्रील बना लेंगे उस साइड, यहां पे नेक्स चेन पर स्लिप स्टिच करेंगे, फर्स्ट चेन पर और यहां से चेन थ्री बनाएंगे, एक चेन को स्कीप करेंगे, नेक्स चेन पर स्लिप स्टिच करेंगे, सेम ऐसे हम यहां पे भी फ्रील बना लेंगे, चेन 3, श्कीप 1 चेन, श्लिप स्टिच पर स्टिच करेंगे, यहां पर स्टिच करेंगे, यहां पर स्टिच करेंगे, चेन 3 करते जाएंगे, एक चेन को स्कीप करेंगे, नेक्स चेन पर स्लिप स्टिच करते जाएंगे, इस तरह हमने यह साइड भी कम्प्लिट कर ली है, यहां पर स्लिप स्टिच, यहां से हमने फ्रील कम्प्लिट कर ली, अगें चेन 3 करेंगे, नेक्स चेन 3, एक चेन को स्कीप करेंगे, इस पेस में स्लिप स्टिच, इस तरह हमने इस साइड भी क्रील की बॉर्डर बना ली, अब यहां पर बॉर्डर बनाएंगे, चेन 3, एक चेन को स्कीप करेंगे, नेक्स पेस में स्लिप स्टिच करेंगे, चेन 2 पर, स्लिप स्टिच, अगें चेन 3, स्कीप वन चेन, एक चेन को स्कीप करेंगे, नेक्स चेन पर स्लिप स्टिच करेंगे, अभी हमारी लास्ट, चेन 3, एक चेन को स्कीप करेंगे, और इस चेन 3 स्पेस में स्लिप स्टिच करेंगे, इस तर हमने ये फ्रील कंप्लेट कर ली, बॉर्डर कंप्लेट हो गया हमारा, एक चेन करेंगे, और धागा कीच लेंगे, धागे को कट करेंगे, इस तर हमने ये ख्लिप बना ली, बचे हुए थ्रेट को पीछे की और यहां पर कट कर लेंगे, और गम से चिपका देंगे, ग्लू से, फेबरी ग्लू से चिपका देंगे, पैक कर दिया हमने यहां पर, इस तरेड को भी यहां पर, दूसरे तरेड को यहां से निकालेंगे, यहां से भीची कियों निकाल लेंगे इस त्रेड को कट कर लेंगे और ग्लू से चिपका देंगे यहां पर ग्लू लगाएंगे और इस त्रेड को चिपका देंगे यहां पर पैक कर देंगे इस तरह अब इस कॉर्नर में चाहां पर हमने सिक्स सिंगल क्रोशी बनाये थे उस कॉर्नर को भी यहां पर ग्लू से चिपका देंगे इस तरह आगे भी यहां पर हमें जिपकाना है इस साइड भी ग्लू लगाएंगे आगे कि वह और थोड़ा कीच के इसी थोड़ा कीचना है और चिपका देना है इस तरह हमने क्लीप बना ली पुरी तरह बहुत सुंदर लग रहे हैं पत्तय जैसे शेप में बहुत सुंदर एसे कलीप हमने बना ली तरफसे फ्रियल बना ली हमने अब यहाँ पे हम यह फ्लावर चिपकाएंगे ग्लू लगाएंगे यहाँ पे और इस फ्लावर को ग्लू से चिपका देंगे फिक्स कर देंगे यहाँ पे हमारी ब्यूटिफुल क्लीप हमारी ब्यूटिफुल क्रोशे हेर क्लीप तैयार है आप इसे गिप्ट में भी दे सकते हैं आप भी इसे बना सकते हैं जरू ट्राय किजिएगा इस तरह ब्यूटिफुल हेर क्लीप्स रेडी है आपको मेरी आज की वीडियो कैसे लगी यह कमेंट करके जरू बताएगा और मेरे चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्रेब जरू कीजिएगा थैंक यू